जैसे बच्पन में मुझे लोग कुछ कहते हैं कि बहुत जिद्धी है मैं आप कहता हूँ कि जिद्धी है तो ठीक है मैं ये करूँगा, मैं ये करके दिखाऊँगा ये जिद्धी बहुत अच्छी चीज है तो मेरा ये कहना है कि आप अपने कल्चर को अपने संस्क्रिती पे गर्व होना चाहिए जहां भी मैं गया वहाँ पे शुरुवात में लोग बोलेंगे कि एक बिहारी है लेकिन धीरे धीरे उनको यकीन हो गया कि बिहारी क्या कर सकता है जब आप अपने को जान पाएंगे तो ही आप अच्छे से अपने लाइफ में कुछ कर सकते हैं क्योंकि फिर आप अपना शक्त परतिस्त देंगे एक्जाम के हर घरी में हर स्टेज पे मैं ये बोला कि पापा इतना मुश्किल है मुझसे नहीं हो पाएगा लेकिन पापा कहते थे कि नहीं तुम कर सकते हो तुमको जितना विश्वास तुम पे है उससे ज़्यादा मुझ पे तुम पे है शुप शंद्या हमें सब सब पहले अपने मात्री भूमी के परणाम करे चिए यहाँ पर उपस्ति सारे लोगों के नमन करे चिए हमड़ो नाम सुभम कुमार चिए हमड़ो थेठी उतना अच्छा नहाँ आवे चिए मम्मे के मैं एक मेहना पहले बोलिये कि अहाँ सारा चीज हमरा दिल के बट लेकिन हमरा अपनों मात्री भासा नहीं से खल के आप थेठी मैटली का एक बोली है आप अपने बच्चों को सारा लेंग्वे सिखाईए आप थेठी भी सिखाईए हिंदी भी सिखाईए और इंग्लिस भी सिखाईए आप लोगों को लगता हुआ कि मैं ऐसे ही बोल रहा हूँ लेकिन मैंने जब अपनी ट्रेनिंग अकैजमी में सबसे पहले गया तो वहाँ पे सारे यूपेसी क्राक की वे बंदे थे सारे वहाँ पे जोबी थे सब राइंकर थे टॉपर्स थे तो सारे लोगों ने पूछा कि सुभन तुम हिंदी क्यों बोलते हो तुम्हारा मातरी भासा क्या है तो हम बोलें कि मातरी भासा खेटी है वो कभी सीखे ही नहीं तो वहाँ पे सारे लोग बोले कि उनकी तो हिंदी तो दूसरी भासा है सारे लोगों का कुछ न कुछ उनका खुद का भासा होता है और वो उस पे गर्व करते हैं तो मेरा ये कहना है कि आप अपने कल्चर को अपने संस्क्रिती पे गर्व होना चाहिए जहां भी मैं गया वहाँ पे शुरुवात में लोग बोलेंगे कि एक बिहारी है लेकिन धीरे धीरे उनको यकीन हो गया कि बिहारी क्या कर सकता है वो बला कि बिहारी यासे बोलता है वो बला कि गुजराती भी तो अपना अलग भासा बोलता है कभी साउथ वाले लोगों को देखा कैसे हिंदी बोलते हैं तो मेरा यह कहना है कि अपने पे आपको confidence होना चाहिए, आपने पे गर्व होना चाहिए, जब आप अपने को जान पाएंगे तो ही आप अच्छे से अपने life में कुछ कर सकते हैं, क्योंकि फिर आप अपना शक्त प्रतिस्त देंगे. मैं जो भी हूँ वो, मैं अपने परिवार वालों के वज़े से हूँ, मेरे परिवार में पापा, ममी, चाचा, चाची, दीदी, भाई, बहन, सबका महत है. मैं कहीं पे भी गया हर दिन मम्मी पापा से हर दिन अपने परिवार वालों से बात किया तो ये कहने के लिए एक छोटा सा बात है लेकिन जब आप अपने लोगों से अपने लोगों के पास रहते हो और उनका फुल सपोर्ट आप पे होता है तो मुझे ये लगा कि अगर मैं एक्जाम नहीं भी कौलिफाइ कर पाऊं फिर भी मेरे परिवार मेरा हमेशा साथ देगा कभी भी ऐसे पापा नहीं बोले कि ये एक्जाम नहीं कौलिफाइ करोगे तो क्या होगा वैसा कुछ में पापा इतना मुश्किल है मुझे नहीं हो पाएगा लेकिन पापा कहते थे कि नहीं तुम कर सकते हो तुम को जितना विस्वास तुम पे है उससे जादा मुझे तुम पे है तो ये सपोर्ट जो है वो बहुत यूनिक रहा वो बहुत अलग किसम का सपोर्ट रहा और दूसर जो पापा कह रहे थे कि घर का महौल अच्छा होना चाहिए तो अभी तक मैं एक एक इंसिडेंस मैंने नहीं बताया है कि मुझे असल में मोटिवेशन कहां से मिला एक बार ऐसा हुआ कि पापा को याद भी नहीं होगा बालदेव दादा मेरे घर पे आते हैं वो अपने बेटी के शादी के लिए कुछ तीन हजार रुपए पापा से उधार पे लिए होंगे और उनकी बेटी के शादी पापा यहां मंदिर में कराये थे तो पापा ने यह नहीं कहा कि तीन हजार रुपए मैं दे रहा हूं वो का कि नहीं आपको वापस करना है फिर वो महनत किये और फिर वो तीन हजार वापस जब दे रहे थे तो मैं भी देख रहा था पापा ने सारा नोच काउन किया पांसो के नोच से फिर एंज में तीन एजार रुपे दादा को दे दिया कि यह आपकी महनत की कमाई है यह आपने साथ रखे यह मैं कहना चाहता हूँ कि इस से यह क्या हुआ कि वो सामने वाला महनत किया वो कमाई ही वो फ्री का पैसा नहीं समझा इसी तरह मैं भी चाहता हूँ मेरी ये कामना है कि मैं भी लोगों के लिए काम करूँ एक बार रिजल्ट आ जाना बड़ी बात होती है उससे बड़ी बात है कि लोगों के आशाओं पे ख़रा होना मैं भगवान से पढ़ातना करता हूँ कि मुझे इतनी सक्ति दे कि मैं हर लोगों के आशाओं पे ख़रा उतरू इसके अलावा आप आप जो भी रहें लेकिन सबसे पहले आदमी अच्छा बनें लोगों ने कहा कि तुम्हारा लग बहुत अच्छा है एक्जाम कौलिफाय हो जाता है अच्छे कर लेते हो लेकिन मैं यह कहना चाहता हूँ कि आप तरलक तभी साथ देगा जब आप खुद के लिए आप सही हो आप दूसरों के लिए सही हो आप दूसरों की मदद करें आप आप पे भवाहन मदद करेगा चातरों के लिए मैं यह कहना चाहता हूँ कि जैसे बच्पन में मुझे लोग कुछ कहते हैं कि बहुत जिद्दी है मैं अब कहता हूँ कि जिद्दी है तो ठीक है मैं यह करूँगा मैं यह करके दिखाऊँगा यह जिद्द भी बहुत अच्छी चीज़ है परचभाव हर किसी के जिन्दगी में होता है, मेरे भी जिन्दगी में रहा, जब विद्धे विहर में, क्लास 6 में गया, तो 110 लोगों में मेरा स्थान जो होता था, वो 40-50 के असपास होता था, लिकिन पापा मुझे कभी फोर्स नहीं कि तुमको पहला स्थानी लाना है, क्लास 6 में ऐसे ही रहा, सेवन में भी क्लास 40 के असपास ही रहन कर रहता था, क्लास 8 में किसी ने मुझे कह दिया, कि शुभम बहुत लखी है, 40 के असपास रहन का आता है, सेक्शन A में चले जाते हो, विदैवर में ये रूल था कि टॉप 40 वाले को सेक्शन A में रखते हैं, तो फिर मैं ये सोचा, मैंने प्रण लिया, कि मैं ये करके दिखाऊंगा, कि ये बस लख नहीं है, मैं मेहनद करूंगा, चाचरों को ये कहना चाहता हूँ, कि जब आप प्रण लेते हैं, आपके पास एक प्रॉपर प्लान होता है, आप उसको इंप्रिमेंट करिए, और धीरे धीरे, आप खुद का एक बहतर सेल्फ बनके निकले, आपको ये हमेशा लखना चाहिए, कि आज का जो मैं हूँ, कल क जो मैं बनूँगा, वो आज के मैं से बहतर बनूँगा, जिन्दगी बहुत चीज़ सिखाती है, संघर्ष बहुत चीज़ सिखाता है, और लाइफ के हर फेज में, हमारी कोशिस ये रहती है, कि मैं अपना एक बेटर सेल्फ बनूँ, मैं इससे भी और अच्छा बनूँ, और मेरा भी यही रहेगा, प्लाश में मैं एक पंक्ति बोलूँगा, कि कर्मन्ये वधिक अरस्ते, मा फलेशु कदाचना, अर्थात आप कर्म करिए, फल की चिंता ना करें, फल तो कभी न कभी आहीं जाएगा, धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद, और को उसके जीवन की शुब कामना के लिए, धन्यवाद कहना चाहता हूँ, कि आप लोग इतनी की तादात में यहां आए, मुझे बहुत अच्छा लगा, इतने सारे लोग इतनी अच्छी बाते कहीं, मैं ये विश्वास गिलाना चाहता हूँ की, आप लोगों ने जैसा भी सोचा होगा, उस पे मैं खरा उतरने के कोशिस करूँगा, जबनादा